आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ केश किंग एंटी हेर फॉल शांपू की ओनेस्ट रिव्यू जो की मेरा परसनल एक्सपरेंस रहा हूँ उससे पेले एक छोटी से रिक्वेस्ट है आपसे आगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा वीडियो एंट तक जरूर देखिएगा स्किप मत कीजे और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कीजेगा और आपके दुस्तों के साथ भी शेयर करेगा चलो वीडियो की शुरूरत करते हैं यह जो एंटि हेरफॉल शांपू है आइचुली यह अईरुवेदिक शांपू है जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं लेकिन इसके साथ मेरा एक्स्प्रेंच जो रहा बहुत वर्स्ट रहा क्योंकि मेरे बाल जढ़ने लगे थे तो मैंने सुचा कि मैं कोई अच्छा सा शांपू यूज कर लो लेकिन इसके नाम में ही आईरुवेदिक है इसलिए मैंने यह ट्राइ करने की सोची और इसे ट्राइ करने स्टार्ट कर दिया इसमें 21 हर्ब से ऐसे कहा जाता है और डेफिटिटली होंगे भी मैं आइम नॉट शूर अबाट दाइट एक्चुली मैंने जब यह शांपू स्टार्ट किया यूज करने तब मैं जब भी शांपू करती थी तब मेरे बाल जो है बंच में तूटने लगे और मेरे जो हैरफॉल है बढ़ता ही जा रहा था जब फर्स ताइम मैंने यूज किया तब मेरे जो मेरे बाल 30-40-50 के काउंटिंग में जड़ते थे आफ्टर शांपू वो यह शांपू यूज करने के बाद बंच में तूटने लगे जाने कितने बाल होंगे उसमें में काउंट भी नहीं कर सकती थी जब भी मैं इस शांपू से शांपू करती थी तब मेरे बाल अल्रेड़ी मेरे बाल बहुत ही फ्रीजी और ड्राय है जब भी मैं इस शाम्पू से शाम्पू कर दी तो मेरे बाद चाहड़ू से भी बत्तर बनते थे ऐसा नहीं है कि मुझे पर सूट नहीं किया मतलब आप पर भी सूट नहीं करेगा हर किसी के साथ अलग-अलग experience रहता है अगर आपको पहली बार में ये शाम्पू सूट नहीं हुआ तो आप इसे जरूर स्किप किजेगा ऐसा नहीं है कि पहली बार में आगर आपको सूट नहीं किया है तो आगली बार आपको जरूर सूट कर जाएगा एक बार दो बार चेक किया जिएगा दो तीन बार में भी आपको ये सूट नहीं किया तो आप ज़रूरी से स्कीप कीजेगा मैं बिल्कुल भी इस शांपू को किसी को भी रिकेमेंड नहीं करूँगी क्योंकि मेरा इस शांपू के साथ जो एक्सप्रेंस रहा बहुत ही वर्स था इस शांपू के यूज करने के बाद मेरे बाल इतने जढ़ने लगे जढ़ने लगे मेरी सिचुएशन जो है वर्स से लेके वर्स्ट हो गई समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ और यह शीशी इतनी बड़ी है कि 340 ml यह शीशी है 265 इसका रेट है मेरे मेरे जब यह शांपू मैंने यूज करने स्टार्ट किया तब मेरे साथ मेरे हजबेंट भी यूज करने लगे और ऐसा हुआ कि उनके बाल कभी भी नहीं चाहिए पानि इतना भी गंदा हो जगद चेंज हो जाए क्लाइमेट चेंज हो चाहिए कुछ भी हो जाए उनके बाल बिल्कुल नहीं जरते पे लेकिं उनके भी बाल बहुत भी धना स्टार्ट हो गए यह शीशी इतनी बड़ी थी कि मैंने सोच आप तीचे चलो एक बार म तीन बार में नहीं हुए पूरी शीशी खतम होने तक हम इसे क्या हम इसे इस्तमाल करके देखेंगे शायद आगे जाके मुझे सूट हो जाए लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ शीशी खतम हो गया लेकिन यह शीशी जितने बाल ज़ड़ गए मेरे तो आप मेरे बाल जो है बहुत ही पतले हो चुकिए देख सकते हैं कि जाड़ों जैसे हो चुकिए मेरे मेरे बाल बनार के। तब से मेरे बाल जढ़ना भी कम हो गए इस वज़े से यही मेरी सबसे बड़ी गलती रही और उसके रिजल्ट एंड में यह मिला कि मैंने मेरा जो मतलब 100% में से मैंने मेरे बाली शाम्पू की वज़े से 80% बाल मैंने मेरे लूज मतलब गवा दिये अब मैं बिल्कूल भी यही शांपू किसी को recommend नहीं करूँगी अब आप पर depend करता है यह शांपू आपको यूज करना है या नहीं करना है डिबेंड है कि आप आपके hair के लिए कौन से शाम्पू चूज करते हैं मैं इस शाम्पू के साथ बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ मैं इस शाम्पू के साथ कभी खुश नहीं थी और मैं कभी भी किसी को भी शाम्पू रिकमेंट नहीं करूँगी यह मेरा honest review था गैस अगर आपको मेरा रिवीव अच्छा लगे तो आप एक लाइक कमेंट शेर और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और अगर आप सोच रहे शांपू यूज करने की तो मुझे कमेंट में जरूर शेर कीज़ेगा कि आपका एक्सपरेंस कैसा रहा मेरा रिवीव देखने के बात भी अगर आप ये शांपू देख मतलब यूज करने की सोच रहे तो आपका एक्सपरेंस इसके साथ कैसा रहा रिवीव में जरूर बताईएगा मैं जरूर चेक आउट करना चाहूंगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कमेंट शेर सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और इसी तरह की वीडियो के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहे मिलते हैं नेक्स टाइम इसी तरह की वीडियो के साथ तब तब के लिए बाबाई सी यू